तो दोस्तों, अपनी देसी लाइफ में हम खाना बनाना है तो गैस सिलेंडर का बुकिंग अपने आसपास के डीलर के पास करते हैं। उसके पास से हम गैस सिलेंडर लेके आते हैं, सेगड़ी लेके आते हैं, गैस सिलेंडर सेगड़ी को कनेक्ट करते हैं और हम अपना खाना बना देते हैं। यह आम बात है। लेकिन मान लो कि जो गैस सिलेंडर आप लेके आए हो उसमें कुछ प्रॉब्लम है और वो अचानक से फट गया। वो ऐसा फट गया कि आपके किचन को है उसने बर्बाद कर दिया। किचन में जो भी फ्रिज या फिर जो भी आपका लगा रहेगा, एक्वागार्ड, मिक्सर जो भी लगा रहेगा या फिर जो भी आपके बर्तन रहेंगे वो सारे फट गए, किचन में टाइल्स फट गया, सब नुकसान कर दिया। इतना ही नहीं कि अगर मान लो कि आपके कोई रिश्तेदार है, कोई आदमी या फिर कोई औरत खाना बना रही है, उनको भी इंजरी हो गई या फिर वो गुजर गए, तो इतना ज्यादा आपका अगर नुकसान गैस फटने से हुआ है, सिलेंडर फटने से हुआ है, तो उसका compensation कौन देगा? क्या वो डीलर की जिम्मेदारी होती है कि वो आपको compensation दे, या फिर वो कंपनी होती है जिसने वो गैस सिलेंडर बनाया है, या फिर इंश्योरेंस कंपनी होती है जो आपको इसका compensation देने वाली है? कौन होता है इसका जिम्मेदार? तो करते हैं हम उस बारे में डिटेल में बातचीत, क्योंकि ऐसा ही एक केस पहुंच गया था नेशनल consumer court. तो उसके पहले मेरा इंट्रोडक्शन, मेरा नाम है राकेश और आप मुझे देख रहे हो टैक्स JUNCTION पे। मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट अपडेट्स ही देते रहता हूं। तो करते हैं हम उस केस के बारे में बातचीत। इसके लिए मैं आपको सीधा का सीधा वो केस के ऊपर ही लेके जाता हूं, वहां पे हम अपनी बातचीत जो है वो जारी करते हैं। तो ये वो केस है। ये केस में एक्चुअली क्या-क्या इश्यू सामने आए थे, यहाँ पे उन्होंने एक स्टोरी दी है, वो स्टोरी पे चलते हैं हम। तो यहाँ पे सबसे पहले ऐसा बताया गया है कि पीटर और रूथ ये दोनों कपल है। ये पीटर और रूथ ने आजाद गैस सर्विस करके डीलर है, उनके पास से गैस सिलेंडर लेके आए हुए हैं। और ये आजाद गैस सर्विस से जो सिलेंडर लेके आए हैं ये बनाया गया है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने बनाया हुआ सिलेंडर आजाद गैस के डीलर के पास से ये रूथ और पीटर लेके आए हैं। रूथ का भी इंट्रोडक्शन दिया गया है। रूथ जो है वो क्या करती है, वो नर्स है डीएमसी हॉस्पिटल लुधियाना में, और इनके तीन बच्चे हैं। एक बच्चे का नाम है आफरीन, दूसरे का अमोन और तीसरे का एंजल। ऐसे तीन इनके बच्चे हैं। तो केस एग्जैक्टली क्या हुआ था कि ये जो पीटर और मैश है, इनके घर पे गैस सिलेंडर का ब्लास्ट हो गया था, फट गया था गैस सिलेंडर। लगभग 28 जून 2005 को शाम को 7 बजे रूथ जो है वो किचन में खाना बना रही थी।
लेकिन अचानक से वहां पे ब्लास्ट हो गया और जोर से आवाज आ गई। और ये ब्लास्ट में क्या हुआ, इनके किचन के सारे बर्तन, एक्वागार्ड वाटर प्यूरिफायर, स्लैब के फिटिंग, जो भी फिक्चर्स लगे हुए थे, जो भी था वो सब कुछ इनका बर्बाद हो चुका था। इतना ही नहीं, वो ब्लास्ट में रूथ जो है, जो पीटर की वाइफ है, वो गुजर गई थी और साथ ही साथ उनकी एक बेटी आफरीन जो है वो भी उसमें गुजर गई थी। तो ऐसे केस में इन्होंने बट ऑब्वियसली प्रोसीजर फॉलो किया। ये डीलर के पास गए, डीलर को बताया कि हमारे घर में गैस का स्फोट हुआ है, ब्लास्ट हुआ है, और वो डीलर जो है उसने वो कंपनी है जिन्होंने ये सिलेंडर बनाया है उनको बता दिया। वो कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव भी आ गया, लेकिन वो कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव ने इनको कंडोलेंसेस नहीं दिए, उल्टा ये पीटर जो है इनको इन्होंने धमकाया, इनको बोला कि आप कोई भी एक्शन ना लो। तो उसी के चलते पीटर ऑलरेडी पहुंच गए थे स्टेट कमीशन में। स्टेट कमीशन ने पीटर के फेवर में ही फैसला दिया था, लेकिन हम करते नेशनल कमीशन में फाइनल फैसले पे हम जाते, क्योंकि हम अगर स्टेट कमीशन के भी डिस्कशन करेंगे वो केस में क्या हुआ था तो फिर ये वीडियो बड़ा लेंदी हो जाएगा। अब ये जो केस थी, ये केस में क्या था, अलग अलग पार्टी बट ऑब्वियस इन्वॉल्व थी। कौन कौन इन्वॉल्व था, पीटर ने किसके उसके ऊपर केस डाला रहेगा, तो सबसे पहले आजाद डीलर और दूसरा इस, इन्होंने इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। अब आजाद गैस डीलर है उसका भी इंश्योरेंस कंपनी रहेगा, दूसरा है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, इनका भी इंश्योरेंस कंपनी रहेगा। तो टोटल चार पार्टी इन्वॉल्व थी ये केस में, और पीटर को ये चार में से कोई एक compensation देने वाला था। लेकिन ये चारों पार्टी जो है ये अपना अपना दुखड़ा रो रहे थे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की बात करते हैं। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने अपना दुखड़ा रोते हुए सबसे पहले ये बात बोली थी कि हम यहाँ पे compensation देना नहीं लगते हैं। क्योंकि हम यहाँ पे compensation क्यों नहीं देना लगते हैं, क्योंकि हमारा और ये जो पर्सन है पीटर और आजाद गैस, इनका अलग अलग कनेक्शन है। मतलब आजाद गैस सर्विस हमारा एजेंट नहीं है, आजाद गैस सर्विस खुद एक मालिक है। इंडियन ऑयल का और आजाद गैस का प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल एक रिलेशन है। एजेंट होता तो भी बात अलग थी, हमारी जिम्मेदारी होती थी अगर आजाद ने कुछ नुकसान किया है तो हम भर के दे, लेकिन आजाद खुद एक मालिक है, तो आजाद के अंडर कोई नुकसान होता है तो फिर वो भरने की जिम्मेदारी आजाद की होती है, ऐसा कहना था इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का। हमारा रिश्ता जो है वो प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल है, यहाँ पे एजेंट नहीं है, आजाद जो डीलर है वो एजेंट नहीं है। आजाद गैस सर्विसेज जो है इन्होंने compensation देना चाहिए, ये बात इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन जो है उसने बोली थी, सबसे पहले ये बात बोली थी। अब दूसरा दुखड़ा आया सामने, जहां पे आजाद गैस एजेंसी जो है इन्होंने ऐसा बोला था कि हमने ऐसा देखा है कि ये यहाँ पे जो एक्सीडेंट हुआ है, सिलेंडर जो फटा है वो 28 जून 2006 को फटा है, लेकिन ये जो पार्टी है इन्होंने हमारे पास से 24 नवंबर 2005 को इन्होंने हमारे पास से सिलेंडर लिया हुआ है। तो ब्लास्ट के जो फटा है उसके छह महीने से भी बहुत ज्यादा समय पहले हमसे इन्होंने सिलेंडर लिया है। मतलब इनका कहना ये था कि इन्होंने सिलेंडर हमसे नहीं लिया है, रेहरी वाला करके उनसे इन्होंने सिलेंडर लिया हुआ है, ऐसा इनका कहना था। क्योंकि इन्होंने पता भी अपना बदल दिया है या अलग पते पे रहते हैं और जहाँ पे हम कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन नहीं करते तो हमारे ऊपर कोई भी लायबिलिटी नहीं आती है। स्टेट कमीशन में हमारे ऊपर फिजूल में लायबिलिटी लगाई है, ऐसा इनका कहना था। क्योंकि स्टेट कमीशन ने इनको बोला था कि आपको भी compensation देना पड़ेगा, ऐसा बोला था। तो इसके बाद नंबर आता है, चौथा नंबर आता है आजाद गैस सर्विसेज के इंश्योरेंस कंपनी का। इनका भी अपना दुखड़ा था। इनका ऐसा कहना था कि आजाद गैस सर्विसेज की जो पॉलिसी हमने ली है वो पॉलिसी में हम सिर्फ आजाद गैस सर्विसेज के अंदर, मतलब वो जो प्रीमाइजेस है वहां पे कुछ रिस्क होती है, वहां पे कुछ एक्सीडेंट होता है, वहां पे अगर सिलेंडर फटता है तो ही हम दे सकते हैं। हम उसके कस्टमर जो है जनरल पब्लिक है उसके लिए हमने इनको पॉलिसी नहीं दी है, उसके लिए हमने कोई एक्स्ट्रा प्रीमियम भी नहीं लिया है, तो इसके कारण हमारे इसमें जिम्मेदारी नहीं रहती है, ये बात इन्होंने बोली है। मतलब आजाद वाले का इंश्योरेंस उसने अपना दुखड़ा रोया हुआ था। तो अलग-अलग इंश्योरेंस कंपनी और अलग-अलग सबने अपने दुखड़े रोए हुए थे। और उसमें फिर फाइनल में जो इंसान थे, पीटर थे, इनका ऐसा कहना था कि स्टेट कमीशन ने उन्होंने सिर्फ 10 लाख का compensation बोला है, लेकिन पीटर का कहना है कि रूथ जो है उनकी उम्र 34 इयर्स थी, उनको बारह हजार रुपए पर महीना पगार आती थी एज अ नर्स, तो लगभग 36 लाख आते हैं। अगर वो 24 साल की अगर और काम करती तो लगभग हमें 36 लाख आते हैं, तो हमें वो देने चाहिए थे। और साथ ही साथ उन्होंने ऐसा बोला था कि रिपेयर और रिनोवेशन की कॉस्ट 5.35 लाख लगती है, और इसी के कारण उनका कहना था कि स्टेट कमीशन ने 10 लाख देने को लगाए थे और उस पर ब्याज रेट 7.5% बोला था। हम बोलते हैं कि हमें 36 लाख प्लस 5.35 लाख ऐसी रकम चाहिए और उस पर ब्याज रेट हमें 10 टक्का से चाहिए, ऐसा पीटर इनका कहना था। तो इसमें अब फाइनल फैसला लेने की बारी थी नेशनल consumer court की। नेशनल consumer court ने सबसे पहले क्या बोला? नेशनल consumer court ने बोला कि आजाद गैस सर्विस जो बोल रहे हैं कि ये जो गैस सिलेंडर जो है वो कहीं और से लिया गया है, लेकिन हमें कोई प्रूफ नहीं मिला है, क्योंकि रेहरी वाला से अगर गैस सिलेंडर लिया है तो इन्होंने हमें कोई ऐसी रिसीट वगैरह सबमिट नहीं करी है, कोई प्रूफ हमें नहीं दे पाए हैं।
तो इसी के कारण इनका कहना था कि रेहड़ी वाला से इन्होंने गैस सिलेंडर नहीं लिया है और अगर कोई डॉक्यूमेंट भी सबमिट किया है रेहड़ी वाला से गैस सिलेंडर सब सप्लाई हुआ है तो उसके ऊपर जो पीटर है उनका सिग्नेचर नहीं है। ये डॉक्यूमेंट तो एम्प्लॉय ने अपने ऑफिस में बनाया हुआ डॉक्यूमेंट हमें लग रहा है, पीटर ने उस पर कोई साइन नहीं करी है। पीटर वहां पे आजाद गैस सर्विस का एक कंज्यूमर था, ये बात इन्होंने सबसे पहले बोली है। लेकिन इन्होंने फाइनल फैसला देते हुए इन्होंने चार्जेस लगाए हैं इंडियन ऑयल कंपनी पे और साथ ही साथ इंश्योरेंस कंपनी पे, इंडियन ऑयल की इंश्योरेंस कंपनी, ये दोनों को ऐसा बोला गया है कि आप दोनों मिला के 10 लाख रुपए का compensation दोगे। तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन को बोला है और साथ ही साथ न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी को बोला है कि आपने पब्लिक लाइबिलिटी पॉलिसी ली हुई है, इसी के कारण हम आपको बोलते हैं कि आप जॉइंटली और सेवरली लमसम 10 लाख रुपए आप दो और इंटरेस्ट जो है उसके ऊपर 7.5% का दो। जब से एक्सीडेंट हुआ है तब से आप जब तक पैसे ना दो तब तक आप ये पैसे उनको दो। ये फैसला दिया गया था नेशनल consumer court से। लगभग ये केस बहुत सालों तक चला हुआ है, 14 साल लग गए इनको पैसे आते आते 10 लाख और उसके ऊपर का ब्याज इनको मिलने वाला है 7.5% पर एनम हर साल के हिसाब से। तो यहाँ पे हमें समझने को मिलता है कि अगर ऐसा कोई हादसा अगर आपके साथ हो जाता है तो यहाँ पे जिम्मेदारी आती है जो कंपनी है जिसने गैस सिलेंडर बनाया है उसकी आती है, ऐसा हमें फिलहाल नजर आता है। तो आपकी इस बारे में क्या राय है मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप अपना ख्याल रखिएगा। अगर आप काम के लिए बाहर निकल रहे हो तो आप अपने आप को सैनिटाइज जरूर करिएगा। Take care, have a nice day, bye.